UTKARSH Patrika देख रहे हैं आप और मैं प्रियांशु आपके साथ हूं। आपको बता दूं, योगी सरकार के मंत्रिमंडल में सब कुछ ठीक नहीं है। यह सवाल मंगलवार के शाम से ही सियासी गलियारों में चर्चा का विषय बना हुआ है। इस बीच सरकार में जल शक्ति यानी कि irrigation and water resources department राज्य मंत्री दिनेश खटीक ने अपना इस्तीफा देश के गृह मंत्री अमित शाह को भेज दिया है। उन्होंने एक चिट्ठी भी लिखी है, हालांकि सरकार की तरफ से अब तक इसकी पुष्टि नहीं हुई है। सरकार ने इन खबरों को महज अफवाह बताया है। उधर पीडब्ल्यूडी विभाग के मंत्री जितिन प्रसाद भी नाराज हैं। वे आज गृह मंत्री अमित शाह से दिल्ली में मिलेंगे। आपको बता दें, मंत्री दिनेश खटीक ने चिट्ठी में लिखा है कि दलित होने की वजह से अफसर मेरी बिल्कुल नहीं सुनते। अभी तक विभाग में मुझे कोई काम तक नहीं मिला है। दलित समाज का राज्य मंत्री होने के कारण उनसे किसी भी आदेश पर कोई कार्यवाही नहीं की जाती है, न ही उन्हें सूचना दी जाती है कि विभाग में कौन-कौन सी योजनाएं चल रही हैं, उन पर क्या कार्रवाई हो रही है। यूपी सरकार के अफसर दलितों को अपमानित कर रहे हैं। जितिन और खटीक के इस्तीफे की खबरें यूं ही नहीं हैं, इसके पीछे दो कारण हैं। वो कारण क्या है ये क्रमशः हम आपको बता दें। पहला कारण बताया जा रहा है कि जल शक्ति राज्य मंत्री दिनेश खटीक मंगलवार को मंत्रिपरिषद की बैठक के बाद लखनऊ स्थित अपने सरकारी आवास नहीं पहुंचे। सरकारी गाड़ी और सुरक्षा छोड़ मेरठ चले गए। दूसरी वजह है कि लोक निर्माण विभाग के कैबिनेट मंत्री यानी कि जितिन प्रसाद जो हैं वो भी अपने ओएसडी से हटाए जाने के बाद से ही नाराज बताए जा रहे हैं। मंगलवार को पूरा दिन वो मीडिया से बचते रहे। कैबिनेट बैठक में भी पीछे के गेट से आए और वहीं से निकल भी गए। मीडिया इंतजार करती रह गई। शाम होते होते जितिन भी अपने गृह जनपद यानी कि शाहजहांपुर पहुंच गए। जितिन से भी बात करने की कोशिश हुई लेकिन उन्होंने फोन नहीं उठाया। ये वो दो कारण हैं जिनके आधार पर नाराजगी की चर्चा शुरू हुई है। बात करें जितिन प्रसाद की तो कांग्रेस में का गांधी परिवार के करीबी और कद्दावर माने जाने वाले जितिन प्रसाद को योगी सरकार में भारी भरकम लोक निर्माण विभाग दिया गया है। इनके विभाग में ट्रांसफर सेशन के दौरान हुए तबादलों में कई बड़ी अनियमितताएं सामने आई हैं। इसके बाद सीएम ने एक कमेटी बनाकर मामले की जांच सौंप दी। रिपोर्ट के बाद पहली कार्रवाई इनके ओएसडी पर हुई। जिस अनिल पांडे को अपना ओएसडी बनाकर जितिन दिल्ली से लखनऊ लाए, उस पर भ्रष्टाचार का आरोप लगा करके उसे हटा दिया गया। कहा जा रहा है कि इससे जितिन प्रसाद दुखी हो गए। कल कैबिनेट की बैठक के बाद सीएम से मुलाकात की खबर जो है वो आ रही है। खबर है कि अपने, अपनी बात केंद्र तक पहुंचाने के लिए वो दिल्ली भी जा सकते हैं।
आपको बता दें, जल जल शक्ति राज्य मंत्री दिनेश खटीक अपने विभाग के सीनियर मंत्री स्वतंत्र देव सिंह से बेहद नाराज हैं। आरोप है कि खटीक की ना तो विभाग के अधिकारी सुनते हैं और ना ही उनके अपने विभाग के सीनियर मंत्री। सरकार के 100 दिन पूरे होने के बावजूद भी उन्हें का, कोई काम तक नहीं सौंपा गया है। अब इस पे उनका नाराज होना तो जायज है। मंगलवार को खटीक कैबिनेट मीटिंग में शामिल हुए। उसके बाद सिक्योरिटी और सरकारी गाड़ी छोड़ दी और मेरठ के गंगानगर में अपने जो उनका गृह आवास है उस पर चले गए। इससे पहले संगठन मंत्री सुनील बंसल से मुलाकात कर अपनी नाराजगी भी जाहिर की। नाराज मंत्री ने पांच लोगों को चिट्ठी भेजी है। खटीक ने अपना फोन भी स्विच ऑफ कर लिया है। दिनेश खटीक की अपने विभाग के कैबिनेट मंत्री से नहीं पट रही थी। बताया जा रहा है कि करीब 10 दिन पहले दिनेश खटीक बहुत ही ज्यादा नाराज हुए थे। तब डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य उनको मनाने के लिए उनके घर भी पहुंचे थे। इस पे सीएम योगी ने कहा है कि राज्य मंत्री को भी जो जिम्मेदारी है वो दी जाए। सरकार के गठन के बाद सीएम योगी ने कैबिनेट मंत्रियों से कहा था कि सभी अपने अपने राज्य मंत्रियों को विभाग की जिम्मेदारी दें, विभाग के काम का बंटवारा भी करें। अब इस पूरे मामले पे स्वतंत्र देव सिंह, जिनसे वो नाराज बताए जा रहे हैं, उनका बयान आया है। स्वतंत्र सिंह, स्वतंत्र देव सिंह बोले हैं कि मुझे दिनेश खटीक से कोई भी नाराजगी नहीं है और ना ही मुझसे नाराज हैं। उन्होंने कहा कि उनकी राज्य मंत्री दिनेश खटीक से तो रोज बातचीत होती है, दिनेश नाराज नहीं है। इस्तीफे के बारे में कोई भी जानकारी नहीं है, ऐसा स्वतंत्र देव सिंह का कहना है। आपको बता दें, खटीक पहले भी इस्तीफे की धमकी दे, दे चुके हैं। 4 जून को मेरठ में एक टेंट कारोबारी और पुलिसकर्मी के बीच विवाद हो गया था। बचाव करने गए मंत्री दिनेश खटीक की पुलिस से नहीं सुनी। इसके बाद मंत्री ने इस्तीफा देने की बात करते हुए प्रेस वार्ता बुला ली। अब इन सारी चीज़ों के बीच डिप्टी सीएम ब्रिजेश पाठक भी योगी सरकार के पहले कानून कार्यकाल में कानून मंत्री थे। अब उनके पास स्वास्थ्य विभाग है। डिप्टी सीएम ब्रिजेश पाठक योगी सरकार के पहले कार्यकाल में कानून मंत्री थे। अब उनके पास स्वास्थ्य विभाग है। डिप्टी सीएम ब्रिजेश पाठक भी नाराज चल रहे हैं, ऐसा बताया जा रहा है, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग ट्रांसफर का खेल सामने आया था। ब्रिजेश पाठक ने इस पर सवाल उठाए थे। एसीएस स्वास्थ्य मंत्री स्वास्थ्य अमित मोहन प्रसाद और ब्रिजेश पाठक के बीच तल्खी भी दिखी थी। इसके बाद सीएम योगी ने जांच के आदेश दिए थे। तो इसको लेकर के फिर से बस यही सवाल उठ रहा है कि क्या योगी के मंत्रिपरिषद में सब कुछ ठीक ठाक है। बहरहाल आप UTKARSH Patrika देख रहे थे और मैं प्रियांशु आपके साथ था। और यदि आप इस वीडियो को YouTube पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आप इस वीडियो को Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और इस पूरे वीडियो पे अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दें।